पती पतनी का सच्चा प्यार एक आदमी ने एक बहुत ही खुशूरत लड़की से साधी की साधी के बाद दोनों की जिन्दगी बहुत प्यार से गुजर रहे थी वहा उसे बहुत चाहता था और उसकी खुशूरती की हमेजा तारीत किया करता था लेकिन उस दिनों के बाद लड़की चर्म रोख से गरचित हो गई और दीरे दीरे उसकी खुशूरती जाने लगी खुशू को इस तरह देख उसके मन में डर सामाने लगा कि यदि वह बचूरत हो गई तो उसका पती उससे मकरत करने लगेगा और वह उसकी मकरत बारदास नहीं कर पाए जी इस बीच एक दिन पती को किसी काम से सहर से बाहर जाना पड़ा काम खत्म कर जब वह घर वापस लोट रहा था उसका एक्सीडेंट हो गया एक्सीडेंट में उसने अपने दोनों आखें पो दी लेकिन इसके बावजूद भी उन दोनों की जिन्दगी सामान तरीके से आगे बढ़ती रही समय गुजरता रहा और अपने चर्मरोग के काराण लड़की ने अपने को स्कूरती पूरी तरह ज़मा दी वह बद सूरत हो गई लेकिन अंदे पती को इस बारे में इसलिए इसका उनके खुसहाल बिवाहिद जीवन पर कोई प्रभाव ना पड़ा वह उसे उसी तरह ख्यार करता रहा एक दिन उस लड़की की मौत हो गई अब पती अकेला हो गया था वह बहुत दुखी था वह उस सहर को छोड़ कर जाना चाहता था उसने अंतिम संसकार की सारी प्रिया विधी पूर्ण की और सहर छोड़ कर जाने लगा तब ही एक आदमी ने पीछे से और पास आकर कहा अब तुम बिना सहारे की अकेली कहें चल पाओगे इतने साल तो तुम्हारी पत्नी तुम्हारी मदद किया करती थी पती ने जवाब दिया दोस्त मैं अंधा नहीं हूँ मैं बस अंधा होने का नातक कर रहा था क्योंकि यदि मेरी पत्नी को पता चल जाता कि मैं उसकी बस्तूरती देख सकता हूँ तो यह उसे उसके रोग से ज़्यादा दर्द देता इसलिए मैं ने इतने साल अंधे होने का दिखावा किया वा बहुत अच्छी पत्नी थी मैं बस उसे खुश रखना चाहता था दोस्तों आपको कहानी कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धर्निवाद दोस्तों